इस वीडियो में आपके साथ अपना पुश्डे का ट्रेनिंग रूटीन शेयर करने वालों हूँ पुश्डे के दिन बेसिकली मैं तीन टागेट मसल पर ज्यादा फोकुस करता हूँ चेस्ट, ट्र्सेप्स, लेटरल हड हमारी यह वाला मिडल हड हुता है वीडियो को स्टाट होने पहले मैं चाहता हूँ आप नीचे जाके सबस्क्राइब बिटन दवा दिए चेस्ट की मैं 3 exercise, triceps की 2 exercise और lateral head के लिए एक exercise करता हूँ आज का मैं training session start करता हूँ chest चेस्ट में मैं सबसे पहले bench press से start करता हूँ bench press के मैं 4 set मारता हूँ और 4 set में same weight के साथ progressive overload करता हूँ जैसे आज मैं 50 kg के 4 set में 8,8,8,8 wraps रिकाल रहा हूँ अगली बार जब मैं अपनी chest train करूँगा तो उसमें weight बढ़ाऊँगा जैसे 55 kg लूँगा सब में causes करूँगा 8,8,8,8 wrap निकाल लेगी हर बार ज़रूरी नहीं होगा कि आपकी 8,8,8,8 wrap निकले जब आप weight बढ़ाऊगे जैसे 55 kg से मैं करूँगा तो पहले में 8,8,7,6 ऐसे रहे हम निकलेगी फिर अगली बार जब करेंगे progressive overload तो 8,8,8,7 फिर ऐसे से करके 8,8,8,8 जब हो जाएगी तो फिर से हम weight बढ़ाएंगे और progressive overload करेंगे second exercise करता हूँ मैं incline dumbbell press incline movement chest में बहुत ही ज़्यादा effective होती आपकी chest को grow करने के लिए इसके इसमें भी मैं एक ऐसा weight चूज करता हूँ जिसके मैं 8-10 wrap निकाल सकूँ और इसके मैं 3 set करता हूँ dumbbell chest press को complete करने के बाद मैं एक fly movement करता हूँ या तो आप machine flys कर सकते हो या फिर cable flys कर सकते हो पर आपको एक ही exercise करनी है chest को train करने के लिए 1000 exercise है पर हम 1000 exercise को minimize करके कुछ ऐसी exercise चूज करनी है जो हमारी muscle को grow करें और effective हो हमाने muscle के लिए तो मैं cable flys के 3 set मारता हूँ और हर एक set में मेरा aim रहता है failure को achieve करने का हमाई chest यहां पर train हो चुकी है अब हम आगे बढ़ते हैं अपने triceps की तरह triceps की में 2 exercise करता हूँ first हमारे एक lower head को train करने के लिए second long head को train करने के लिए long head बहुत important है हमारे arms को bigger दिखाता है सबसे पहले मैं करता हूँ cable push down cable push down हमारे triceps के short head को train करने में help करती है इसके मैं 3 set मारता हूँ हर एक set में मेरा aim रहता है 10-12 reps निकलने के लिए after cable push down मैं अपने long head को train करने के लिए यह वाली exercise करता हूँ इसके भी मैं 3 set मारता हूँ और इस exercise में हमें light weight choose करना है ताकि हमारे 12-15 reps निकल सके तो triceps को train करने के बाद मैं एक last exercise करता हूँ अपने push day की वह है lateral raises lateral raises हमारे shoulder को superman look देती है यह superman look इसके मैं 5 set मारता हूँ और हर एक set में मेरा aim रहता है 8-10 reps निकलनेगा तो यहाँ पर हमारी push day की सारी exercise complete हो चुकी है इन exercise पर consistent रहो आपको result अपने आप मिलेंगे फिर से बनता है अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye